भारत है और इंडिया शब्द है इसको लेकर बड़ा विवाद छिड रहा है और जो मीडिया है वो इस पर बड़ा मिर्च मसाला लगा के उताती है कि सरकार से पूछती है कि यह जंता जानना चाहती है बलकि जंता दोनों नामों में सुखी है तो इस पर आपके क्या विचार ह यह कि दो तरह से मुद्ध्य को देखने है, पहली बात यह उठा क्यों, और दुस्छी बात, सही क्या है, गलत क्या है? यह उठा क्यों, इसके पीसे राजनीतिक प्रिष्ट भूमे पूरा देश जानता है, आप भी जानती है, मैं भी जानता हूँ. पर कोई मुद्धा राजन सभा में इस पर खूब बहस हुई थी, यह हमारे सम्विधान का अनुच्छत एक है, और उसमें लिखा हुए इंडिया, इस भारत, शेल भी ए यूनियन अफ स्टेट्स, बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है कि उससे में डिबेट थी कि भारत का नाम भारत रखें या इंडिया रखें, कुछ लोग ने आर्या वरत भी कहा, आर्या वरत कहा, कुछ ने हिंदुस्तान कहा, सब नाम चले, अंत में सहमती बनी कि नहीं भारत और इंडिया ही ठीक है, नहरु जी ने खुल के तो नहीं पर नहरु जी के परस्पेक्टिव से जो बात वहां पर ज्यादा आई वो ये थी, कि हमारे सम्विधान के बनने की प्रक्रिया में जो बहुत हरे एक्ट थे, जो अंग्रेजों ने बनाये थे, जैसे इंडिया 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 का है, 1935 का एक्ट था, उन सब में इंडिया का इसे एमाल था, उस समय के भारत की तरफ से जो समझोते इंडिया के बराबर महत्तु भारत का भी रहेगा, तो लिखा गया है, इंडिया जो की भारत है, राज्यों का एक संग होगा, शार दिन पहले की बात है, मैं हॉलेंड में एक टेक्सी में बैठा हुआ था, टेक्सी का ड्राइवर मुरक्को करेने वाला था, उसको जैसी पत या, मैंने का येस, we are listening to a debate, इंडिया और भारत, what do you think, मैं बड़ा चकित की ये मुरक्को का आदमी, हॉलेंड में रहता है, इसके मन में ये सवाल आ रहा है, तो मैंने का कि ये तो राजनीतिक कारणों से हुआ है, लेकिन बात अपने आप में सही है, मैंने का जैसे मुंबई की आबादी के लिए मुंबई में जो मज़ा है, वो बॉम्बे में नहीं है, बॉम्बे तो अंग्रेजोंने नाम दिया था, कोल काता को केलकटा अंग्रेजोंने किया, तो बंगाल के लोगोंने कोल काता कर दिया, उसको, डेल ही को दिल्ली के लोगोंने दिल्ली क दिल्ली बनाके रखा हुआ है यह सारे तरक अगर सही है अगर बर्मा का नाम म्यामार होना सही है क्योंकि उनकी जंत्रा की आवस्तु म्यामार में है बर्मा में नहीं है श्रीलंका और सिलोन की डिबेट में वो अपने को सिलोन ना मानना चाहें श्रीलंका मानना चाहें तो मेरे मन में सवाल बड़ा साफ आता है कि भारत इंडिया क्यों होना चाहिए मैं फिर सबस्ट कर दूँ मैं सरकार के पक्ष में नहीं बोल रहा हूं मुझे उनसे रतिभर मतलब नहीं मैं एक विचार की बात कर रहा हूं और मैं जब सम्मीजान पढ़ाया करता था अनुछे देख पढ़ाते हुए मैं हमेशा बोलता था कि मुझे चुबन होती है यह पढ कामला है अब समस्मी में फिर बोले कि बड़ी इंट्रस्टिंग बात है हमारा नाम मुरक्को पढ़ गया फ्रेंच लोगों की वज़े से मुरक्को के लोग मुरक्को को मगरिब बोलते हैं और जब मैं सौधिय अरभी आ गया सौधिय अरब के लोगों ने मुझसे कूछा कह मैंने का मुरक्को उन्होंने इस भाव से देखा कि मैं पागल हूँ बोले नहीं मगरिब से आए हूँ अगर मगरिब की आबादी खुद को मगरिब कहके खुश है तो उसे फ्रेंच लोगों की वज़े से मुरक्को क्यों कहा जाए इंडिया शब्द वेस्ट में दिया और बुरे भाव से दिया उनकी नजर में इंडियन होने का मतलब है बहुत पिशड़ा हुआ होना रेड इंडियन्स वेस्ट इंडियन्स तो आज यह क्यों हुआ मैं समझता हूं कि राजणितिक नहीं तार्थ है और उस राजणिति में में रुची जरा से भी नहीं है लेकिन आज हो या कभी भी हो मैं इस पक्ष में हूँ कि देश का नाम देश की भाषा में होना चाहिए और देश की भाषा भारत के पक्ष में है आप इंडिया भी रख लेजिए इंडिया देट इस भारत के बदले भारत देट इस इंडिया मेरी पहली पसंद होगी मुझे इंडि